हेलो इन्वेस्टर्स, तो आप सभी का स्वागत है हमारे इस स्विंग ट्रेड के वीडियो में। तो जैसा आप जानते हो, हम हर हफ्ते कुछ ऐसे स्टॉक्स आपके लिए लाते हैं जिसमें कि अगले हफ्ते स्विंग ट्रेड एंड इंट्राडे का मजा आप ले सकते हो। तो इस वीडियो में भी हम कुछ ऐसे ही स्टॉक्स के बारे में जानने वाले हैं, तो वीडियो में बने रहिएगा। तो चलिए जानते हैं उन स्टॉक्स के बारे में।
तो हमारा पहला शेयर है आईटीसी। तो आईटीसी हमने आपको पिछले हफ्ते भी दिया हुआ था एंड अगर आपने वो ट्रेड किया होगा तो अभी आप प्रॉफिट में ही चल रहे हैं। तो अगर आप प्रॉफिट में चल रहे हैं तो फिर आप इसमें 260 के टारगेट के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं, जिसमें हमारा स्टॉप लॉस अब हो जाएगा कॉस्ट टू कॉस्ट। एंड अगर आपने अभी तक बाय नहीं किया एंड अब करना चाहते हो तो यहाँ से अगर ये शेयर इस सपोर्ट के ऊपर आता है तो फिर हम कंफर्मेशन के साथ इसमें और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं या फिर फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं, जिसमें हमें एक बार फिर से 260 के लेवल तक टारगेट मिल सकते हैं। तो आप आईटीसी के इस लेवल को ज़रूर नोट करके रख सकते हो। अगले शेयर की बात करें तो वो है हमारा अदानी एंटरप्राइजेस, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो एक चैनल बना हुआ था एंड जिसका ऊपर रजिस्टेंस देखे तो वो था सत्रह सौ उनसठ रुपये के आसपास। तो पिछले ट्रेडिंग सेशन में ही ये के ब्रेकआउट होते हुए हमें दिखा है एंड जिसमें हमें वॉल्यूम भी पिछले ट्रेडिंग सेशन से ज़्यादा देखने को मिला था। तो अब यहाँ से अगर हमें प्राइस इस कैंडल के ऊपर जाते हुए दिखता है तो फिर हम कंफर्मेशन के साथ बाई साइड के लिए जा सकते हैं, जिसमें कि हमें टारगेट मिल सकते हैं उन्नीस सौ रुपये के आसपास। तो ये काफ़ी अच्छा लेवल है, आप अगर चाहो तो इसे आप अपने चार्ट पे नोट करके रख सकते हो, जो कि अगले हफ्ते आपको काम आएंगे। अगले शेयर की बात करें तो वो है हमारा कोल इंडिया। तो कोल इंडिया में जैसा आप देख सकते हो एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट बना हुआ है, जो कि है एक सौ उनसत्तर से सत्तर रुपये के आसपास। एंड शेयर प्राइस यहाँ से हमें एक बार ब्रेकआउट दिखा के काफ़ी अच्छा मूव दिखाया था, जो कि एक सौ निन्यानवे रुपये के आसपास हाई भी बनाया था। अब शेयर यहाँ से रिट्रेस होके फिर से सपोर्ट की ओर आ रहा है। तो अगर इस बार हमें इस सपोर्ट के ऊपर मिलता है तो फिर हम कंफर्मेशन के साथ एक बार फिर से दो सौ रुपये के टारगेट के लिए इसमें पोजीशन बना सकते हैं। तो कोल इंडिया के इस लेवल को भी आप चाहो तो नोट कर सकते हो। अगले शेयर की बात करें तो वो है हमारा ग्रासिम इंडस्ट्रीज। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो शेयर ने यहाँ पे रजिस्टेंस जो कि बना हुआ था सोलह सौ नौ रुपये के आसपास, उसका ब्रेकआउट हमें पिछले ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिला है। लेकिन यहाँ पे आप देखो तो साफ साफ price rejection and doji candle बनता हुआ हमें दिखा है। तो यहाँ पे हमें दो रास्ते मिलते हैं, यदि अगर यहाँ से शेयर प्राइस ऊपर निकलता है तो फिर ये हमें अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिल सकता है।
एंड अगर बाई चांस इस डोजी के कारण एंड प्राइस रिजेक्शन के कारण सेल शेयर यहाँ से नीचे आता है सपोर्ट जो कि अभी सपोर्ट बना हुआ है, तो हम सेल साइड के लिए इंट्राडे में भी इसको ले जा सकते हैं। तो ग्रासिम के इस लेवल को आप दोनों के लिए यूज कर पाओगे। अगले शेयर की बात करें तो वो है हमारा H D F C bank. तो H D F C bank में यहाँ पे हमने डेली चार्ट लगा रखा है एंड एक काफ़ी अच्छा सपोर्ट अगर आप देखो तो मिल रहा है चौदह सौ सैंतालीस रुपये के आसपास, जो कि अभी तक रेजिस्टेंस बना हुआ था एंड पिछले ट्रेडिंग सेशन में गैप अप के साथ इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया है। तो यहाँ से अब हम कंफर्मेशन के साथ अपसाइड में स्विंग ट्रेडिंग के लिए जा सकते हैं, जिसमें कि हमें टारगेट मिल सकते हैं 1540 से 1570 रुपये के आसपास। तो ये काफ़ी अच्छा लेवल है H D F C bank के लिए। तो अगर आप चाहो तो इसे भी अपने चार्ट पे मार्क करके रख सकते हो। ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जो कि आपको कभी भी आए तब आप इसमें प्ले बना सकते हो। अगले शेयर की बात करें तो वो है हिंडाल्को। तो हिंडाल्को में भी एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ था जो कि है तकरीबन 550 रुपये के आसपास। एंड शेयर ने एक बार यहाँ से हमें ब्रेकआउट दिखाया था एंड शेयर ऊपर की ओर निकला था। एक बार फिर से शेयर कुछ इसी तरह से नीचे सपोर्ट की ओर आ रहा है। तो अगर अगर सपोर्ट के ऊपर हमें मिलता है तो फिर हम कंफर्मेशन के साथ इसमें एक बार फिर से 620 रुपये के टारगेट के लिए जा सकते हैं। तो हिंडाल्को के इस लेवल को भी आप ज़रूर ध्यान में रखना। अगले शेयर की बात करें तो वो है हमारा एच डी एफ सी। तो एच डी एफ सी में ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ था जो कि है तकरीबन तेईस सौ बहत्तर रुपये के आसपास। एंड पिछले ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी अच्छी तरीके से मारूबोजू कैंडल के साथ इस रेजिस्टेंस को एच डी एफ सी ने ब्रेक किया हुआ है, जिसमें कि अगर आप यहाँ पे देखो तो वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा आया हुआ है। तो अब यहाँ से अप मूव में के चांसेस काफ़ी अच्छे बनते हैं, तो हम कंफर्मेशन के साथ इसके ऊपर स्विंग के लिए ज़रूर जा सकते हैं। एंड बाई चांस अगर यहाँ से नीचे निकलता है तो फिर हम सेल साइड के लिए इंट्राडे में भी जा सकते हैं। तो एच डी एफ सी का ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आप ज़रूर ध्यान में रख सकते हो, ये दोनों तरफ आपके पैसे बना सकता है। एंड हमारा आखिरी शेयर है जो कि है विप्रो। विप्रो में अगर हम देखें तो एक रेजिस्टेंस बना हुआ था छः सौ रुपये के आसपास। एंड पिछले कुछ ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे आप देखो तो शेयर उसी के नीचे ट्रेड कर रहा था एंड पिछले ट्रेडिंग सेशन में इसके ऊपर निकला है, लेकिन वहाँ पे हमें डोजी कैंडल बनाता हुआ दिखा है।
तो अब यहाँ से अगर शेयर ऊपर निकलता है तो हम स्विंग के लिए जाएंगे एंड यहाँ से अगर ऊपर नहीं जाता तो 600 के नीचे हम इसे सेल साइड भी कंफर्मेशन के साथ इंट्राडे भी कर सकते हैं। तो विप्रो के इस लेवल को भी आप दोनों तरीके से यूज कर पाओगे। तो ये हमने आपको कुछ लेवल बताए शेयर के लिए जो कि अगले हफ्ते या फिर अगले हफ्ते के बाद भी आपको मिलते हैं तो आपको ज़रूर इसमें पैसे बनेंगे। तो I hope आपको कुछ अच्छा जानने को मिला होगा। तो अगर ऐसा है तो अब इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें एंड अगर आपने अभी तक अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।